Hello all and welcome to Recognition IAS. Map making की क्लासेस कंटिन्यू कर रहे थे हम लोग, उसी को आगे जरा पढ़ते हैं और आगे देखते हैं। हम लोग आज की क्लास में देखेंगे ट्राइब से रिलेटेड, वर्ल्ड की ग्लोबल जितनी भी ट्राइब है और उससे रिलेटेड जो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। बीच में डिस्कशन जो होता है कुछ डिसरप्ट हो गया बिकॉज ऑफ द Lockdown, और फिर इसको वापस से हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज होने वाली है for state PCS I would say. Otherwise civils के लिए तो it is very important again. चलिए आगे फटाफट शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले हम लोग देखेंगे ट्राइब्स के बारे में। तो हमारे यहाँ पर कुछ ट्राइब्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट भी हैं और एग्जाम्स में भी आई हुई है, जैसे Eskimo, Mormons, Red Indian, Mayas, Papuans, Lapps, Yakuts, Tatars, Samoyed, Kyrgyz, Fulani, Badaun, Gonds, Veddas, Ainu, Semangs, Bindbos, फिर Maori, Berber, Hausas, Nuba, Bantu and Masai, Pygmy, Kikuyus, Bushmen and Zulu. तो हमारे पास ये कुछ जो है इंपॉर्टेंट ट्राइब्स हैं, इनको हम लोग पहले लोकेट करेंगे और इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट जो चीजें होंगी वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। सबसे पहले देखिए फटाफट लोकेट करते हैं और हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारे नॉर्थ इंडिया से। तो नॉर्थ इंडिया में कनाडा साइड में पाई जाती है एस्किमोज। तो दीज आर एस्किमोज। एस्किमोज जो है एक्चुअली वो दो टाइप की होती है। एक एस्किमो, ये अगेन जो होता है आपके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट होगा, एस्किमोज एक जो है वो कनाडा में पाई जाती है और जो कनाडा वाली एस्किमो है उसको बोला जाता है Inuits, I N U I T S, Inuits. और एक दूसरी जो है वो रशिया में पाई जाती है और यशिया, रशिया वाली जो एस्किमोज है उनको बोला जाता है Yupik. This is U P I T, Yupits. Clear हो गया क्या चीज है? तो इन दोनों को नाम ध्यान में रखिएगा, हो सकता है आपसे अलग से भी पूछा जा सके। इसके अलावा देखिए मरमॉन्स होती हैं जो यहाँ पर मरमॉन्स, ये जो होती है मरमॉन्स जो होती है मछली भी आपने सुना होगा, ये जो होता है न्यू फाउंडलैंड के आसपास के इलाके में है। फिर उसके बाद से रेड इंडियन जो होती है ये कोलोराडो के साइड में है, दिस इज रेड इंडियन, ठीक है। इसके अलावा ग्वाटेमाला जो कि मिडिल अमेरिका में आता है, यहाँ पर मायास पाई जाती है ट्राइब, दीज आर मायास, ठीक है, ग्वाटेमाला एरिया में है या फिर आसपास के एरिया में भी आप समझ सकते हैं। इसके अलावा ब्राजील में अगर आएंगे तो पापुआंस है, तो यहाँ पर पापुआंस, क्लियर। तो ये हमारे जो होते हैं अमेरिका वाले साइड के हो गए। अगर हम लोग यूरोप में आए तो लैप्स पाई जाती है फिनलैंड, स्विट्जर, जो फिनलैंड हो गया, स्वीडन हो गया, या फिर कह सकते हैं आपकी इस स्कैंडिनेवियन रीजियन में। इसके अलावा याकुट्स पाए जाते हैं, these are Y A K U T S, Yakuts जो है वो यूरोपियन साइड वाला जो रशिया है वहां पर पाए जाते हैं। इसके अलावा साइबेरियन रीजन में टर्टार्स होते हैं, यहाँ पर T A R T A R S Tatars. Kyrgyzstan के एरिया में ये जो है खिरगिज है, तो यहाँ पर जो होता है ये खिरगिज ट्राइब रह जाती है। फिर इसके बाद से समोएड जो होती है वो यहाँ पर पाई जाती है, this is Samoyed, Y E D, Samoyed हो जाती है यहाँ पर। क्लियर हो गया क्या है। इसके अलावा गोंड्स इंडिया में पाई जाती हैं, यहाँ तो कुछ बताने वाली चीज ही नहीं है। इनफैक्ट यहाँ पर जो होता है वाइगूर कम्युनिटी रहती है, दिस इज वाइगूर कम्युनिटी जो कि चाइना के जिनजियांग प्रोविंस में है, या फिर बोल सकते हैं कि चाइना के साउथ वेस्ट रीजन में पाई जाती है। क्लियर हो गया क्या है। तो ये हमारी हो गई यहाँ की। इसके अलावा श्रीलंका में देखिए विद्दास पाई जाती है, तो दीज आर विद्दास, तो यहाँ पर ये सीन हो गया, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें तो हमें साउथ कोरिया वाले रीजन में, साउथ कोरिया तो नहीं कहेंगे, यस साउथ कोरिया, हांगकांग, यहाँ पर जो होता है सेमांग पाए जाते हैं, यहाँ पर S E M A N G S Semangs यहाँ पर पाए जाते हैं। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में आ जाएंगे तो यहाँ पर बिंदीबूज पाए जाते हैं, बिन डी आई बूज, बिंदीबूज आ जाते हैं। इसी तरीके से अगर न्यूजीलैंड में आ जाएंगे तो यहाँ पर माओरी पाई जाती है, माओरी टाइप की ट्राइब रहती है यहाँ पर, माओरी। क्लियर। जापान साइड में अगर आ जाएंगे तो यहाँ पर एनू ट्राइब है, A I N U, Ainu tribe. Clear. देखिए वन बाई वन करके ही आप लोग बनाते जाइएगा, अदरवाइज जो होता है यहाँ पर काफी मिक्स टाइप का हो जाएगा। अगर साउथ अफ्रीका में, सऊदी अरेबिया में अगर देखेंगे तो यहाँ पर जो होती है फुलानी ट्राइब है, F U L A N I, Fulani tribe है, एंड बदायूं ट्राइब है, this is Bedouins. Clear, Bedouins tribe हो जाती है यहाँ पर, ठीक है। आगे देखेंगे तो अफ्रीका रीजन में आ जाइए। अफ्रीका में अगर आप आएंगे तो बर्बर कम्युनिटी पाई जाती है, यहाँ पर बर्बर कम्युनिटी है जो कि मोरक्को में पाई जाती है, और in fact this is very important क्योंकि ये फिलहाल न्यूज में भी रही है, क्योंकि यहाँ पर एक एक टिकलिक करके जो होता है डायनासोर के जो होता है फॉसिल्स पाए गए हैं, तो ये बर्बर कम्युनिटी जो होती है काफी इंपॉर्टेंट है, ये मोरक्को में पाई जाती है, ठीक है, मोरक्को में ये रहती है। इसके अलावा जो होता है हौसास ट्राइब है, H A U S A S, Hausas tribe है जो कि बेसिकली सहारा के आसपास के रीजन में है। Nuba tribe, N U B A, Nuba tribe जो होता है ये सूडान के क्षेत्र में पाई जाती है। इसी तरीके से बंटू होती है जो कि कॉन्गो एरिया में है, और पिग्मी होते हैं, P Y G M Y, pygmies जो होते हैं ये कॉन्गो के एरिया में पाए जाते हैं। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो हॉर्न वाले साइड में यहाँ पर मसाई ट्राइब पाई जाती है, और इसी तरीके से कीकुयूज पाई जाती है, कीकुयूज, क्लियर, ओके। बुशमैन पाई जाती है जो कालाहारी के डेजर्ट है, तो बुशमैन यहाँ पर पाए जाते हैं। साउथ अफ्रीका में आ जाएंगे तो यहाँ पर जो है जुलू ट्राइब है, जुजू आप लोगों ने देखा होगा वोडाफोन के ऐड में, उसी तरीके से जुलू यहाँ पर ट्राइब पाई जाती है। क्लियर हो गया क्या है। अब जरा एक काम करिए, आपने ये नोट कर लिया, नाउ आ जाते हैं जरा और रिवाइज कर लेते हैं। एस्किमोज कहाँ की है? एस्किमोज आप लोगों से बात किया ही था मैंने, कनाडा और साथ ही साथ जो होता है रशिया, दोनों जगहों पे जो होती है वो पाई जाती है। मरमॉन्स अभी बात किए थे हम लोग, न्यू फाउंडलैंड या फिर यूएसए भी आप याद कर सकते हैं, eastern part of the USA. Red Indian western part of the USA Colorado के पास में पाई जाती है। मायास के बारे में बात करें तो ये ग्वाटेमाला या फिर बात कर सकते हैं कि ये जो होता है मिडिल अमेरिका में पाई जाती है। Papuans this is in Brazil, Brazil में ये पाई जाती है। लैप्स ये हो जाएगी स्कैंडिनेवियन रीजन में पाई जाती है। याकुट्स ये जो होता है रशिया के साइड में पाई जाती है, लेकिन ये साइबेरियन एरिया में। टर्टार्स ये प्योरली साइबेरियन एरिया में पाई जाती है, जो कि बेसिकली पोलर एरिया हो जाती है। समोएड के बारे में बात करें तो ये eastern part of the Russia में पाई जाती है, ईस्टर्न पार्ट ऑफ रशिया, ठीक है। इसी तरीके से खिरगिज, यहाँ तो नाम ही बता रहा है कि ये किर्गिस्तान में पाई जाती है। फुलानी ये ट्राइब जो होती है सऊदी अरेबिया में पाई जाती है या फिर अरेबियन पेनिनसुला में। बदायूज ये भी जो होता है सऊदी अरेबिया में ये ट्राइब पाई जाती है। गोंड्स ये तो खैर इंडिया की ट्राइब है तो इसमें तो कुछ बताने वाली चीज नहीं है। वेदास ये श्रीलंकन की ट्राइब है। एनू ट्राइब ये जो होती है वो जापान की ट्राइब है। सिमिलरली सेमांग ट्राइब पे आ जाएंगे तो हांगकांग और साथ ही साथ में जो होता है कोरियन पेनिनसुला की ये ट्राइब मिल जाएगी। बिंदबूज के बारे में आ जाएंगे तो ये जो होती है ऑस्ट्रेलिया की ट्राइब है। माओरी न्यूजीलैंड की ट्राइब है। बर्बर पे आ जाएंगे तो ये मोरक्को की ट्राइब है। एंड अगेन इसके बारे में मैंने बताया कि ये Current Affairs में भी रही है। हौसास के बारे में बात कर लेंगे तो ये जो होती है सहारा के एरिया में पाई जाती है। नूबा ये सूडान के एरिया में ट्राइब पाई जाती है। बंटू ये जो होती है वो कॉन्गो एरिया में पाई जाती है। मसाई ये जो है वो हॉर्न ऑफ अफ्रीका के पास में, हॉर्न ऑफ अफ्रीका के पास में पाई जाती है। इसी तरीके से पिग्मी ये जो होता है कॉन्गो एरिया में पाई जाती है। किक्यूयूज ये जो होता है वो मोजाम्बिक एरिया में पाई जाती है, this is Mozambique. Bushman Kalahari के डेजर्ट है तो कालाहारी डेजर्ट के पास में ये पाई जाती है। जुलू के बारे में बात करेंगे तो साउथ अफ्रीका रीजन में ये पाई जाती है। तो हम लोगों ने इस तरीके से बहुत सारे ट्राइब्स को देखा। एक बार अगर आप रिवाइज करेंगे, एक बार अगर आपने मैप में बना लेंगे तो आपको बहुत इजीली ये सारी चीजें याद हो जाएंगी। आगे अगर देखेंगे तो देखिए थोड़ी सी और चीजें हैं जो आपको याद रखनी चाहिए, because these are coming from the NCERTs, NCERT से ही आ जाती है। देखिए तीन तरीके की ट्राइब का नाम मैं बता रहा हूं जो कि <clears throat> काफी इंपॉर्टेंट है। वन इज द मैस्टिजोस, ये जो होती है mestizos. Second one is mulattoes, this is mulattoes, and lastly Zamba, this is Z A M B A. देखिए तीनों ट्राइब जो होती हैं वो मिक्स्ड ट्राइब है। एक्चुअली मिक्स्ड ट्राइब का मतलब क्या हो गया कि European people and Indian people की जो ब्रीड है उसको बोला जाता है मेस्टिजोस। इसी तरीके से जो यूरोपियन है और जो ब्लैक अफ्रीकन है उनकी जो ट्राइब है, उनकी जो मिक्स्ड ब्रीड है उसको बोला जाता है मुलाटोज। इसी तरीके से इंडियन और जो ब्लैक अफ्रीकन्स हैं उनकी जो ट्राइब है या कह लीजिए उनकी जो ब्रीड है उसको जम्बा ट्राइब कहा जाता है। क्लियर हो गया क्या चीज है? तो फिलहाल इस सेशन को यहीं पे कंप्लीट करते हैं। हम लोग ट्राइब से रिलेटेड डिस्कशन हम लोगों ने कर लिया। इसी तरीके से आगे हम लोग बढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कुछ और भी नए Map Making फैक्ट के साथ में। Till then good bye and thank you so much.